नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में। इस वीडियो में आज हम लोग class 12th के physics का हम लोग मॉडल पेपर का टॉप 70 मोस्ट एम vvi प्रश्न करने वाले हैं और यहां से आपके परीक्षा में 100% क्वेश्चन टकराएगा, ठीक है। सभी स्टूडेंट वीडियो को अंत तक देखिएगा, 10 मिनट में ये वीडियो आपका खत्म हो जाएगा और इस 70 प्रश्न को आप लोग देख लेते हैं तो यहाँ से आपके परीक्षा में 15 से 20 क्वेश्चन श्योर है पूछा ही जाएगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला प्रश्न क्या है, किसी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर विद्युतीय तीव्रता का मान क्या होता है। आपको पहले भी बतला चुके हैं, अंदर या भीतर की बात हो हमेशा याद रखिएगा इसका आंसर शून्य हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तीन संधारित्र जिनमें प्रत्येक की धारिता सी है, श्रेणी क्रम में जोड़ा जाए, परिणामी धारिता ज्ञात करना है। श्रेणी क्रम में आपको जोड़ना है तो परिणामी धारिता यानी वन बट्टा आर बराबर आपको निकालना है, तो इस सब तो श्रेणी क्रम में आपको बट्टे के रूप में जोड़ देना है। तीन गो संधारित है तो एगो हो गया, फिर दो गो हो गया, फिर तीन गो हो गया, ठीक है। एलसीएम ले लीजिए, one plus one plus one हो जाएगा, यानी वन बट्टा आर बराबर कितना हो जाएगा, तीन बट्टा सी हो जाएगा। कोनमा कोनी गुना कर दीजिए, आर बराबर आपका हो जाएगा सी बट्टा तीन हो जाएगा। देखिए सी बट्टा तीन ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका बिल्कुल सही जवाब। अगला प्रश्न देखिए, और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, परीक्षा में बहुत बार पूछा जा चुका है। देखिए क्वेश्चन क्या है आपका, दो सेलों को, सेलों को जिनके विद्युत वाहक बल ई वन और ई टू तथा आंतरिक प्रतिरोध आर वन और are to है, समांतर क्रम में जोड़ा, जोड़ा गया है, इसका समतुल्य विभव बल क्या हो जाएगा। इसका समतुल्य विभव बल आपका E one R one plus E two R two बट्टा R one plus R two हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एक लौह चुंबकीय पदार्थ की चुंबकशीलता होती है, बहुत ही ज्यादा vvi question है, याद रखिएगा। ये होता है आपका म्यू ग्रेटर देन वन, देखिए एगो एक्स्ट्रा में पड़ा हुआ है, म्यू ग्रेटर देन आपका वन होता है, म्यू ग्रेटर देन वन होता है, इसमें एगो हटा लीजिएगा बड़ा का चिन्ह, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला देखिए, ध्रुव प्रबलता का एसआई यूनिट क्या होता है, एम्पियर मीटर होता है, ऑप्शन सी हो जाएगा। देखिए अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो आप सभी स्टूडेंट वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, आपके लिए इतना मेहनत करते हो तो लाइक जरूर कीजिए, और इस चैनल पर जो भी स्टूडेंट पहली बार है जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। आगे इसी तरह का वीडियो आपको मिलता रहेगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए। अगला है, विद्युत हीटर में जिस तत्व का व्यवहार किया जाता है उसका नाम क्या है, नाइक्रोम है। यह निक्रोम लिखा हुआ है, नाइक्रोम कर लीजिएगा, नाइक्रोम, ठीक है, हम पढ़ देते हैं सही। शोषित विद्युत ऊर्जा ये होती है, शोषित विद्युत ऊर्जा ये विभवांतर के वर्ग के समानुपाती होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, व्हीटस्टोन ब्रिज में मापा जाता है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मापा जाता है उच्च प्रतिरोध तथा निम्न प्रतिरोध दोनों, ऑप्शन नंबर यानी आपका सी नंबर आपका बिल्कुल सी नंबर सही जवाब हो जाएगा। एक विद्युत धारा का समीकरण आई बराबर इतना दिया गया है और इसे निरूपित, इस तरह से निरूपित किया गया है। विद्युत धारा की इसमें आवृत्ति कितना हो जाएगी, 50 इसकी आवृत्ति हो जाएगी। प्रतिघात का ऐसा मात्रा क्या होता है, ओम होता है, प्रतिरोध का ओम होता है, प्रतिबाधा की भाई ओम ही होता है। शीर्ष धारा आई नोट और वर्गमूल धारा I R M S, I R M S लिखा हुआ है, आर एम एस। इसके बीच संबंध क्या होता है, इसके बीच, आ, संबंध क्या होता है, संबंध होता है आई नोट, आई नोट।
बराबर root two I R M S होता है, ठीक है। सो ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल ए नंबर हो जाएगा सही जवाब। अगला क्वेश्चन देखिए क्या प्रश्न पूछा जा रहा है, एक निकट दृष्टि दोष से ग्रसित व्यक्ति स्पष्ट देख, देखने के लिए व्यवहार करता है, किस लेंस का व्यवहार करता है? ये अवतल लेंस का व्यवहार करता है, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका, कांच से हवा में प्रवेश करते समय प्रकाश का क्रांति कोण सबसे कम होता है? ये होता है बैंगनी रंग के लिए। एक पतले प्रिज्म का अपवर्त, जिसका अपवर्तनांक म्यू है, इसका न्यूनतम विचलन कोण का मान आपको बतलाना है। इसका म्यू माइनस वन इंटू में ए होता है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा सही जवाब। प्रकाश के अनुप्रस्थ तरंग की प्रकृति कौन पुष्टि, इसकी पुष्टि कौन करता है? ध्रुवण करता है, ध्रुवण। एक लेंस का नाभ्यंतर हवा में 20 सेंटीमीटर, इसका नाभ्यंतर एक माध्यम से जिसका अपवर्तनांक एक दशमलव पाँच हो जाता है तो वह कितना होना चाहिए? इसका नाभ, इसका देखिए एक लेंस जिसका म्यू का मान दिया गया है नाभ्यंतर हवा में 20 सेंटीमीटर, इसका नाभ्यंतर एक माध्यम से जिसका अपवर्तनांक कितना है तो कितना हो जाएगा? देखिए इसका जो मान हो जाएगा आपका अनंत हो जाएगा, इन्फिनाइट हो जाएगा। विद्युत चुंबकीय तरंग की संचरण की दिशा होती है इस सदिश क्रॉस बी सदिश से सदिश के समांतर, ऑप्शन नंबर जो भी इसमें डी के साथ गए हैं बिल्कुल सही जवाब है। अगला है चुंबकीय क्षेत्र तथा विद्युत क्षेत्र के अनुपात का मात्रक क्या होता है? इसका मात्रक होता है एस एम इनवर्स। उत्सर्जित फोटो, फोटो इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा ये निर्भर करता है प्रकाश के तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है। इनमें से कौन आवेश रहित होता है? देखिए फोटोन क्या होता है? आवेश रहित आपका होता है फोटोन कण, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी अवरक्त भाग में नहीं पड़ती है? उसका नाम क्या है? लाइमन श्रेणी, और पड़ती है बामर श्रेणी। हाइड्रोजन परमाणु के प्रथम बोर कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा तीन दशमलव छह इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, उसके दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा कितनी हो जाएगी? माइनस तीन दशमलव चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जितने समय में किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की राशि अपने प्रारंभिक परिणाम की आधी हो जाती है उसे अर्ध आयु कहा जाता है। बीटा किरणें विक्षेपित होता है, बतलाइए, ये विक्षेपित होता है आपका चुंबकीय क्षेत्र एवं विद्युतीय क्षेत्र दोनों में, सभी स्टूडेंट जरूर याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। एन टाइप का जर्मेनियम प्राप्त करने के लिए जर्मेनियम में मिलाया मिलाया जाने वाला अपद्रव्य होना चाहिए, उसका नाम है नुनू पंच संयोजक। उसका इसमें अपद्रव्य जो मिलाए जर्मेनियम मिलाया जाएगा पा, पांच संयोजक वाला, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। और इसका हम पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर डाल देंगे, टेलीग्राम का लिंक हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। और टेलीग्राम का नाम है, जो इस चैनल का नाम है वही आपका टेलीग्राम का भी नाम है, Nkk Official3m टेलीग्राम का भी नाम है, ठीक है। डायोड का उपयोग करते हैं, डायोड का उपयोग करते हैं नुनू, ये रेक्टिफायर की तरह करते हैं, ऑप्शन नंबर डी के साथ गए हैं, बिल्कुल सही जवाब है। नेंड गेट के लिए बुलियन व्यंजक आपको बहु रटवा दिए हैं। एंड गेट का क्या होता है, पहले एंड गेट का बतलाइए। एंड गेट का होता है और ए डॉट बी बराबर वाई होता है और एन लगा दिया है तो इस पर रैकरिंग चला दीजिए, ये आपका नैंड गेट का हो गया, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ठीक है। अगर पृथ्वी के किसी स्थान पर एक टीवी प्रसारण टावर की ऊंचाई 245 मीटर है, जितनी अधिकतम दूरी तक इस टावर का परास पहुंचेगा वह कितना होना चाहिए, वह होना चाहिए आपका छप्पन किलोमीटर, ऑप्शन नंबर बिल्कुल सी हो जाएगा सही जवाब। और क्वेश्चन बहुत बार टकराया है, ठीक है, इसी तरह का न्यूमेरिकल। निर्वात में विद्युतीय परावैद्युतांक का मान कितना होता है, आठ दशमलव आठ पाँच गुने दस की घात माइनस बारह फैराडे पर मीटर। अगला है विद्युत बल क्षेत्र का मात्रक क्या होता है, इसका मात्रक होता है volt metre inverse, option number क्या हो जाएगा, वोल्ट मीटर इनवर्स है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। विद्युत परिपथ के किसी बिंदु पर धाराओं का बीजगणितीय योग क्या होता है बतलाइए, तो ये शून्य हो जाता है। विभवमापी की सुग्राह्यता बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए, तो इसकी तार की लंबाई को आ, इसकी तार की लंबाई को बढ़ानी होगी, ऑप्शन नंबर डी। सेल का विभव बल मापा जाता है विभव मापी के द्वारा। विद्युत परिपथ की शक्ति बराबर क्या होता है, वी स्क्वायर बटा आर होता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। गतिशील आवेश उत्पन्न ये करता है, ये उत्पन्न आपका क्या करता है, ये विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों उत्पन्न करता है। एक आदर्श आमीटर का प्रतिरोध आपको बतलाइए क्या होगा, शून्य होता है, आदर्श लगा दिया शून्य होगा। और सिर्फ पूछेगा आदर्श एमीटर का प्रतिरोध होता है तो कहिएगा बहुत कम होता है, ठीक है। एक आदर्श वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है तो कहिएगा अनंत होता है, कितना होता है, अनंत होता है। वोल्ट मीटर पूछे आदर्श वोल्ट मीटर का अनंत होता है, और पूछेगा सिर्फ वोल्ट मीटर का प्रतिरोध होता है तो कहिएगा बहुत अधिक होता है, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किसकी चुंबकशीलता अधिक है इनमें से बतलाइए। सही जवाब हो जाएगा प्रतिचुंबकीय पदार्थ की होती है। दो समान चुंबक जिनमें प्रत्येक का चुंबकीय आघूर्ण बड़का एम है, परस्पर ये लंबवत रखे गए हैं वो एवं वो क्रॉस का चिन्ह बनाते हैं। निकाय का परिणामी चुंबकीय आघूर्ण का मान क्या हो जाएगा, रूट टू एम हो जाएगा, रूट टू एम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, निम्न में से कौन सा नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है, तो इसका ये है आपका लेंज का नियम, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स का एसआई यूनिट इनमें से कह रहा है नहीं है, गौर कीजिएगा कह रहा है नहीं है, तो देखिए इनमें से नहीं है। टी एम स्क्वायर वेव होवे करता है, वोल्ट से होवे करता है, ये आपका एच नहीं है, हेनरी नहीं है, ऑप्शन नंबर आपका हेनरी तो स्वपरिगत तो स्वपरिगत क्या होता है, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। अगला है ट्रांसफार्मर के क्रोड बनाने के लिए सबसे उपयुक्त पदार्थ निम्नलिखित में से इनमें से कौन है, ये मुलायम इस्पात का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए नंबर आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्या है निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि है भाई, ये बतलाइए वेक्टर क्वांटिटी इनमें से कौन है, सदिश राशि इनमें से कौन है, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आपका सदिश राशि है। समविभवी पृष्ठ पर एक इलेक्ट्रॉन को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक विस्थापित करने में, विस्थापित करने में कार्य नहीं होता है, ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर सही जवाब हो जाएगा। जब एक परीक्षण आवेश को अनंत से किसी विद्युत, विद्युत द्विध्रुव के लंब अर्धक अनुदिश लाया जाता है तब क्या गया कार्य क्या होता है, क्या गया कार्य शून्य के इक्वल होता है, शून्य के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है आपका, एक इलेक्ट्रॉन तथा एक प्रोटॉन एक दूसरे के समीप आ रहे हैं तो इसमें निकाय की स्थितिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, इसकी निकाय की स्थितिज ऊर्जा आपका घट जाएगी, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, विरामावस्था से 100 वोल्ट विभवांतर पर एक इलेक्ट्रॉन तथा एक, एक क्या लिखा हुआ है, एक आपका क्या लिखा है, लिखा है देख सक, एक आपका है यहाँ पर एक अल्फा है, ठीक है ना, एक अल्फा, एक अल्फा का उत्वरित करने पर इनके संवेग का अनुपात क्या होगा। देखिए यह तथा के बाद लिखा हुआ है एक अल्फा, एक अल्फा, एक अल्फा, ठीक है ना, अल्फा इस तरह से होता है ना, ओ आधा अल्फा, वही एक अल्फा कण का त्वरित करने पर इनके संवेग का अनुपात कितना होता है, इसका होता है रूट अंडर एम ई बट्टा में टू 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 एम ए होता है। ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल डी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक आध क्वेश्चन आपको हार्ड मिलेगा देखने को। देखिए आप क्वेश्चन एग्जाम देने जाइएगा तो उसमें देखिएगा बहुत तरह तरह का क्वेश्चन रहता है, तो आप देखिए आसान, मॉडरेट और थोड़ा हार्ड लेवल वाला भी क्वेश्चन कर लीजिए, ठीक है, ताकि आएगा क्वेश्चन में तो दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अगला देखिए, आर दूरी, आर दूरी पर स्थित दो बिंदु आवेशों प्लस क्यू तथा प्लस क्यू तथा प्लस क्यू के बीच बल एफ है या बल क्या दिया है, एफ गया। यदि, यदि एक आवेश स्थिर हो तथा दूसरा उसके चारों ओर आर त्रिज्या के वृत्त चक्कर लगाए तो चक्कर में किर-, कितना कार्य होगा। तो इसमें इसके चक्कर में क्या गया, कार्य कितना हो जाएगा, इसके चक्कर में क्या गया, कार्य। देखिए कार्य जो होता है ना हमेशा शून्य हो जाता है, ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। एम द्रव्यमान तथा ई आवेश का एक इलेक्ट्रॉन विराम अवस्था से विभवांतर पर त्वरित होता है। इलेक्ट्रॉन का अंतिम वेग पूछा जा रहा है आपसे, इलेक्ट्रॉन का अंतिम वेग पूछा जा रहा है, इसका अंतिम वेग होता है root under two E V बट्टा एम होता है, रूट अंडर में टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट बट्टे मीटर होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला है एक विद्युत द्विध्रुव के कारण किसी बिंदु यानी किसी बिंदु मतलब कि आर कोमा स्थिति पर विद्युत विभव का व्यंजक क्या होता है, आर कोमा स्थिति पर विद्युत विभव का व्यंजक क्या होता है, याद रखिएगा काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये पाँच नंबर में प्रश्न सिद्ध करने के लिए पूछा जाता है परीक्षा में, ठीक है। तो आप सभी आर कोमा स्थिति पर विद्युत विभव का व्यंजक, व्यंजक ज्ञात करना सीख लीजिएगा, ठीक है। अभी तक जो स्टूडेंट नहीं सीखे हैं अपने सर जी को जल्दी से कहिए सिखा दीजिएगा जहां भी आप कोचिंग पढ़ते हैं, ठीक है। अगर कहिएगा तो स्पेशल में वीडियो बना देंगे, इसे बहुत सारे यूट्यूब पर वीडियो है, अगर स्पेशली देखना चाहते हैं तो सिर्फ सर्च मारिए, आप देख लीजिए। ऐसे आप पढ़े होंगे हम उम्मीद करते हैं। तो ये हो जाएगा आपका वन बटा four pi epsilon P cos theta बटे आर स्क्वायर। ये सिद्ध करने के लिए पूछा जाता है, बहुत बार परीक्षा में आ, आया भी है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका एक प्रोटॉन तथा एक अल्फा कण समान विभवांतर से त्वरित किए जाने पर यदि ईपी तथा ई, ई, ई समानुपाती क्रमशः ई अल्फा ई अल्फा क्रमशः उसकी गतिज ऊर्जा हो तो पी, पी वी तथा पी ए उनके, उनके बे, उनके वेग का अनुपात क्या हो, उनके वेग, उनका वेग क्या होगा। देखिए उनका, उनका वेग जो हो जाएगा ई पी, ई का, ई पी का जो मान होगा वो ये आता है। आप देखिए सर न्यूमेरिकल वाला क्वेश्चन है, देखिए ई पी का मान हो जाएगा वन बट्टा वन, ई पी का मान कितना हो जाएगा, ई पी का मान हो जाएगा आपका एक बट्टा दो ई अल्फा, ई अल्फा और वी पी का मान हो जाएगा भी, भी, वी क्यू बट्टा रूट, रूट अंडर टू हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, किसी सूक्ष्म विद्युत द्विध्रुव के मध्य बिंदु, बिंदु से बहुत दूर आर आर दूरी पर विद्युत विभव ये समानुपाती होता है, ये समानुपाती होता है वन बट्टा आर स्क्वायर के, वन बट्टा आर स्क्वायर के, यानी कि आर इनवर्स स्क्वायर के, ये ऊपर जाएगा तो इनवर्स में बदल जाता है, ठीक है। चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है जो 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 निर्दिष्ट होती है, ये निर्दिष्ट होती है आपका, आ, आ, जो निर्दिष्ट होती है, आ, चुंबकीय द्विध्रुव एक चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है जो निर्दिष्ट होती है आपका दक्षिण से उत्तर ध्रुव की ओर। ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, एक स्टेट कूलम बराबर कितना होता है, तो एक बट्टा तीन, एक बट्टा तीन गुने कितना होता है, एक बट्टा तीन गुने दस की घात, दस की घात माइनस नौ कूलम होता है। एक बट्टा तीन गुने दस की घात माइनस नौ कूलम, इसमें यहाँ पर आंसर कटा हुआ है, आपको इसे याद भी होगा, एक बट्टा तीन गुने दस की घात माइनस नौ कूलम। आपको बहुत बार ये क्वेश्चन करवा चुके हैं, यहाँ पर ऑप्शन कट गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, पचपन नंबर आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है क्या, इस सदिश तीव्रता के समरूप विद्युत क्षेत्र क्षेत्र में पी सदिश द्विध्रुव आघूर्ण वाला एक, आ, एक छे क्या है बी आघूर्ण वाला एक आघूर्ण वाला एक विद्युत होगा, ठीक है ना, विद्युत द्विध्रुव, ठीक है, विद्युत द्विध्रुव क्षेत्र की दिशा के लंबवत लंबवत स्थित है। इस स्थिति में, इस स्थिति में आ, घुमाने पर कितना अठारह नहीं एक सौ अस्सी डिग्री घुमाने पर किया गया कार्य क्या होगा, किया गया कार्य नुनू आपका क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। एक आध क्वेश्चन जो है ना ये कट चुका है तो इसको हम आ, ऐसे पीडीएफ दे देंगे तो समझ जाइएगा आप, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आपका, ये भी थोड़ा बहुत कटा हुआ है, इसको कॉम्प्रोमाइज कीजिएगा, ठीक है। ऐसे हम आपसे पूरी उम्मीद करेंगे ऐसा नहीं होने, आ, ऐसा नहीं होने का, ठीक है। चलिए अगला देखिए, साबुन के एक बुलबुले को एक ऋणात्मक आवेश दिया जाता है तो उसकी त्रिज्या क्या होगी, ऐसे हम क्वेश्चन आपको पढ़ रहे हैं तो इसकी त्रिज्या बढ़ जाएगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, संतावन नंबर, परमाणु क्रमांक पचास वाले एक नाभिक की त्रिज्या नौ गुने दस की घात माइनस पंद्रह मीटर आ, है, तो इसके पृष्ठ पर विद्युत विभव का मान कितना होना चाहिए, तो ये आठ गुने दस के घात छः वोल्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, एक प्रोटॉन को एक वोल्ट विभवांतर से त्वरित किया जाता है तो तो इस तो इसके द्वारा इसके द्वारा ग्रहण की गई ऊर्जा का मान कितना होता है, ग्रहण की गई ऊर्जा का मान होता है एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अगला क्वेश्चन है आपका उनसठ नंबर, आर त्रिज्या के एक गोलाकार चालक को क्यू आवेश दिया जाता है, क्यू वाले कण को इसके केंद्र से पृष्ठ तक ले जाने में क्या गया कार्य क्या होता है, क्या गया कार्य आपका शून्य हो जाता है, ऊर्जा हमेशा शून्य हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, दो कूलम आवेश को एक बिंदु आवेश से दूर <coughs> सॉरी बिंदु तक लाने में 20 ऊर्जा कार्य करना पड़ता है, तो इन बिंदुओं के बीच का विभवांतर कितना हो जाएगा, 10 वोल्ट। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए क्वेश्चन है आपका, दो प्लेटों के बीच विभवांतर 10 की घात 5 वोल्ट है और उनके बीच की दूरी चार गुने दस की घात माइनस तीन मीटर है। इनके प्लेटों के बीच स्थित इलेक्ट्रॉन पर बल का मान ज्ञात कीजिए, चार गुने दस की घात माइनस बारह न्यूटन हो जाएगा। एक समरूप विद्युत क्षेत्र की दिशा एक्स अक्ष की दिशा एक्स अक्ष की धनात्मक दिशा के अनुदिश है, मूल बिंदु ए है और अक्ष एक्स अक्ष पर एक्स एक्स बराबर प्लस वन सेंटीमीटर बिंदु बी है तथा वाई अक्ष पर वाई बराबर प्लस वन सेंटीमीटर बिंदु सी है। बिंदु ए बी तथा सी पर विद्युत विभव संतुष्ट करते हैं, ये संतुष्ट करता है आपका V A greater than V B, V B, option में बिल्कुल सी, बी नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, एक इलेक्ट्रॉन एक प्रो, प्रो, प्रोटॉन के चारों ओर आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर बना, वृत्तीय पथ पर वृत्तीय पथ पर घूम रहा है, ठीक है, घूम रहा है। एक चक्कर घूमने में क्या गया, कार्य कितना होता है, शून्य हो जाता है। ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए प्रश्न है आपका, क्वेश्चन है किसी बिंदु आवेश, आवेश से एक निश्चित दूरी पर विद्युत क्षेत्र 500 वोल्ट है तथा विद्युत विभव तीन सौ, तीन, तीन हजार वोल्ट है। यह, यह निश्चित दूरी है, इसकी निश्चित दूरी आपका हो जाएगा 6 मीटर। ऑप्शन नंबर बिल्कुल ए नंबर सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है एक धना, एक धनावेश को निम्न विभव, विभव के क्षेत्र से उच्च विभव के क्षेत्र में लाया जाता है, आवेश की स्थितिज ऊर्जा कितनी हो जाएगी, बढ़ जाएगी, इसकी, इसकी स्थितिज ऊर्जा बढ़ जाएगी। ए, एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे इलेक्ट्रॉन की ओर लाने पर निकाय की स्थितिज ऊर्जा क्या होगी, इसकी स्थितिज ऊर्जा बढ़ जाती है। ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका क्या है, एक्स अक्ष की दिशा में विद्युत द्विध्रुव, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई है। यदि जीरो दशमलव दो कूलाम के आवेश को क्षेत्र के दिशा में 60 डिग्री कोण से कोण पर 2 मीटर विस्थापित करने पर 4 जूल करना पड़ता है, तो ई की, ई का मान क्या होगा, इसमें ई का मान आपका कितना हो जाता है, 20 न्यूटन प्रति कूलम हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है आज का, किसी बिंदु दो दिया एक्स वाई जेड पर विद्युत विभव का मान दिया गया है चार स्क्वायर, चार स्क्वायर वोल्ट है और इसके, इसके बीच की दूरी 1 मीटर और जीरो जीरो, जीरो मीटर और 2 मीटर है, पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता वोल्ट प्रति मीटर में कितनी हो जाएगी, आठ, आठ हो जाएगा और ऋणात्मक होगा और एक्स अक्ष के अनुदिश होगा। इस 70 क्वेश्चन को एक बार आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। इसका हम पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर डाल देते हैं, क्योंकि इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर आप जल्द ही मिलते हैं। आप सभी सपोर्ट इसी तरह करते रहिए, ठीक है। लाइक्स, लाइक्स अधिक से अधिक दोस्तों को जरूर शेयर कीजिए, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट मॉडल पेपर में घुसेंगे। इससे पहले हम आपको 3 बिहार बोर्ड का जो ऑफिशियल मॉडल पेपर है, इंटरनेट मॉडल पेपर, ये प्रीवियस ईयर का है पेपर, ठीक है। ये, ये इस साल वाला नहीं है, इस साल वाला हम सिर्फ बायोलॉजी का करवाए हैं, आ, उसका पीडीएफ भी शायद हम नहीं दिए हैं, तो वो भी अभी टेलीग्राम पर डाल, डाल देते हैं। जो Bihar board official model paper जो जारी किया है ना, physics chemistry biology Hindi English, वो भी डाल देते हैं अभी टेलीग्राम पर। सभी स्टूडेंट जाइएगा, ज्वाइन हो जाइएगा। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो में।